जब कोई झटपट कुछ खाने के लिए मांग दे या फिर ब्रेकफास्ट में हो बनाना तो आप ये सूजी का चीला बनाइए जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं, यानी कि बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं खाने में और बनाने में ये बिल्कुल ही आसान है, ज़्यादा मेहनत कुछ भी नहीं करना हमें। तो चलिए आज हम बनाते हैं सूजी का चीला। सूजी का चीला बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका बैटर बनाएँगे तो उसके लिए मैंने एक बाउल में ये सूजी लिया है। साथ ही इसमें हम दो चम्मच मैदा डालेंगे। तो ये हमने दो चम्मच मैदा डाल लिया है। अब इसमें हम चार पाँच चम्मच दही डालेंगे। तो बस ये हमने दही को डाल लिया है। अब इसमें हम बारीक कटी हरी मिर्च डाल लेंगे। तो जितना तीखा खाना पसंद करें उस अनुसार मिर्च को डाल लें। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। बारीक कटी हरी धनिया। अब इसमें हम थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। अब इसमें हम पानी डालकर इसका हम बैटर बना लेंगे। तो इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लें। तो एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें, पहले थोड़ा सा पानी डाल लें, फिर उस अनुसार पानी को डालकर आप ऐसे बैटर बना लें। एकदम थिक नहीं बनाना है। तो बस थोड़ा सा पानी हम और डाल लेते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ये बैटर बना लिया है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाएगी। तो इसे हम ढक देते हैं 10 मिनट के लिए, इसे छोड़ देते हैं। तो 10 मिनट हो गए हैं तो अब ढक्कन हटा लेते हैं। ये देखिए सूजी हमारी अच्छे से फूल गई है और बैटर भी थोड़ा थिक हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए इतनी कंसिस्टेंसी का हमें बैटर बना लेना है। अब इसमें हम origeno डालेंगे। तो ये थोड़ा सा हम origeno डालेंगे जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही में यहाँ पे हम ये हाफ़ टेबल स्पून इनो डालेंगे, इनो फ्रूट साल्ट। तो बस अब इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। तो ये देखिए इतनी कंसिस्टेंसी का हमने बैटर बना के तैयार कर लिया है। साथ ही हमने यहाँ पे ये प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च को इसे छोटे टुकड़े में कट किया है। अब हमने तवा को रखा है गर्म होने के लिए। तो तवा हमारा गर्म हो गया है तो इस पर हम ऑयल डाल लेते हैं और तवे को हम थोड़ा सा अच्छे से गर्म कर लेंगे।
तो बस तवा हमारा गर्म हो गया है तो हम गैस का फ्लेम लो करेंगे और बैटर को डाल लेंगे। तो एक कलछुल की सहायता से एक कलछुल भर के हम ऐसे बैटर को डाल लेंगे और थोड़ा सा उसे हम फैला लेंगे। एकदम पतला नहीं फैलाना है, थोड़ा सा ही इसे मोटा कर लेंगे, यानी कि ये जब तक फैले इसे हम ऐसे छोड़ देंगे। अब इसके ऊपर से हम कटी हुई सब्ज़ियाँ डाल लेंगे, यानी कि शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर को हम डाल लेंगे। और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे सिकने देंगे, जिससे कि ये अच्छे से अंदर तक सिक जाएँगी। तब हम उसके दूसरे साइड में टर्न करेंगे। हाई फ्लेम पे इसे न सेके, नहीं तो ये बाहर से एकदम जल जाएँगे और अंदर से अच्छे से सिकेंगी भी नहीं। तब इस स्पैचुला की सहायता से हम ऐसे सब्जियों को हल्का सा प्रेस कर देंगे, जिससे कि ये अच्छे से चिपक जाए, यानी कि जब हम इसे टर्न करें तो ये बाहर ना निकले। तो बस ये देखिए इसका कलर कैसे चेंज हो गया है, यानी कि एक साइड से अच्छे से सिक गई हैं। तब इसके दूसरे साइड में हम ऐसे थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे और इसे हम ऐसे टर्न कर लेंगे और दूसरे साइड भी हम अच्छे से इसे सेकने देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे हम सेक लेंगे। आप चाहें तो इसमें अपनी मनचाही सब्ज़ियाँ ऐड कर सकते हैं, यानी कि गाजर और बीन्स भी डाल सकते हैं। तो बस ये देखिए अच्छे से सीख गई है दूसरे साइड से भी। तो बस ये देखिए अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। इसी तरह से हम दूसरा चीला भी बनाकर तैयार करेंगे। तो तवे पे हम एक टेबल स्पून ऑयल डाल लेंगे और उस पर हम एक कलछुल ऐसे बैटर को डाल लेंगे। अब इसे हम थोड़ा सा इसे फैला लेंगे। तो बस इस तरह से हमें बैटर को फैला लेना है। अब इसके ऊपर से हम सब्जियों को डाल लेंगे। तो देखिए इनो डालने की वजह से कितना अच्छा इसमें बबल्स आ रहा है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो अब इसके ऊपर से हम सब्जियों को डालेंगे, यानी कि टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च को डालेंगे। आप चाहें तो इसमें गाजर और बीन्स को भी डाल सकते हैं। तो बस अब इसे हम हल्का सा इसे स्पैचुला से इसे प्रेस कर देंगे सब्जियों को, जिससे कि ये अंदर तक थोड़ा इसे हो जाए, यानी कि चिली में थोड़े से अंदर से हो जाए, जिससे कि ये बाहर न निकले, थोड़ा सा अच्छे से चिपक जाए।
तो ये देखिए एक साइड से अच्छे से सीख गई है तो अब इसके हम इस साइड में ऑयल डाल लेंगे और हम इसके दूसरे साइड में इसे टर्न कर लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से एकदम सीख गई तो जल्दीबाजी बिल्कुल भी ना करें। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे अच्छे से सिकने दें, जिससे कि अंदर तक ही अच्छे से पक जाती हैं। यदि आप हाई फ्लेम पे इसे पकाएँगे तो ये जल जाएँगे, अंदर तक ये बिल्कुल भी नहीं सिकेंगे। तो बस इस तरह से हमें सारे चीले को बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए दूसरे साइड में भी अच्छे से सीख गया है तो हम इसे टर्न कर लेते हैं। ये देखिए। तो बस अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो ये लीजिए सूजी का चीला बनके हमारा तैयार हो गया है। है नहीं बनाना इसे एकदम आसान और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो मैंने यहाँ पे इसे हरी चटनी के साथ सर्व किया है, धनिया पुदीने की चटनी और साथ ही टोमेटो केचप के साथ। आप अपनी मनचाही चटनी के साथ इसे सर्व कीजिए और इंजॉय कीजिए। तो आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।